Radio Khanchi 90.4 FM पर प्रसारित किए जाने वाले विषय वस्तु का सारा क्रेडिट प्रस्तुतकर्ता को दिया जाता है। हमारा मकसद है समाज में ज्ञान एवं सकारात्मकता को आगे बढ़ाना।
Radio Khanchi 90.4 FM हम सब का रेडियो में आपका स्वागत है। मैं Chandramani, guest teacher CPPS Ranchi university, Ranchi. आज हम लोग जीएस के अधीन आने वाले विषय इतिहास का अध्ययन करेंगे, जिसका कि टॉपिक है वैदिक सभ्यता। वैदिक सभ्यता जिसका कि काल 1500 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व माना गया है। वैदिक सभ्यता को दो वर्गों में या दो काल में विभक्त किया गया है। पहला ऋग्वैदिक काल या इसे पूर्व वैदिक काल भी कहते हैं, जिसका कि काल 1500 से 1000 ईसा पूर्व है। दूसरा उत्तर वैदिक काल, जिसका कि काल 1000 से 600 ईसा पूर्व माना गया है। आज हम लोग वैदिक सभ्यता के अंतर्गत ऋग्वैदिक काल के भौगोलिक विस्तार एवं उत्तर वैदिक काल के भौगोलिक विस्तार का अध्ययन करेंगे। विभिन्न प्रतियोगिता परीक्षाओं में वैदिक काल से प्रश्न पूछे जाते हैं। वैदिक सभ्यता के निर्माता आर्य थे। आर्य का अर्थ समूह होता है। जो लोग एक विशेष प्रकार की भाषा बोलते हैं उन्हें आर्य कहते थे। आर्यों की पहली शाखा भारत में लगभग 2000 ईसा पूर्व में आया। भारत में आर्य सभ्यता की स्थापना 1500 ईसा पूर्व में हुई। आर्य मूलतः कहाँ के रहने वाले थे, इनका मूल स्थान कहाँ का था, इसमें विद्वानों में मतभेद है। अलग-अलग विद्वान आर्यों के मूल निवास स्थान के बारे में अलग-अलग स्थान को बताते हैं। जैसे दयानंद सरस्वती के अनुसार आर्य तिब्बत के निवासी थे। बाल गंगाधर तिलक के अनुसार, बहुत इंपॉर्टेंट, अक्सर क्वेश्चन पूछता है, बाल गंगाधर तिलक के अनुसार आर्य उत्तरी ध्रुव क्षेत्र के रहने वाले थे। गंगानाथ झा के अनुसार आर्य ब्रह्मसी प्रदेश के रहने वाले थे। यहाँ ब्रह्मसी प्रदेश भारत के लिए नाम आया है या सप्त सैंधव प्रदेश कह सकते हैं। मैक्स मूलर के अनुसार आर्य मध्य एशिया के रहने वाले थे। पेनका के अनुसार आर्य जर्मनी के रहने वाले थे। वहीं आलचीन एवं चाइल्ड के अनुसार आर्य दक्षिणी रूस के निवासी थे। इस प्रकार आर्यों की मूल निवास स्थान के बारे में विवाद है, किंतु सबसे प्रमाणिक रूप से आर्य दक्षिणी रूस के रहने वाले थे। आर्य मुख्यतः दक्षिणी रूस के रहने वाले थे और वहाँ से चलकर मध्य एशिया आए और ईरान में लंबे समय तक निवास करने के पश्चात दो शाखाओं में बट गए। एक शाखा यूरोप चली गई, वहीं दूसरी शाखा भारत आ गई। इसकी जानकारी हमें ईरान के प्रमुख ग्रंथ जेदा अवेस्ता, बहुत इंपॉर्टेंट ग्रंथ है, ईरान के प्रमुख ग्रंथ जेदा अवेस्ता नामक ग्रंथ से मिलती है। जेदा अवेस्ता की समानता ऋग्वेद के साथ की जाती है। आर्य अफगानिस्तान होते हुए भारत पहुंचे और भारत पहुंचकर उन्होंने सबसे पहले सप्त सिंधु प्रदेश में निवास किया। सप्त सिंधु प्रदेश मुख्य रूप से पंजाब एवं सिंध का क्षेत्र था। ऋग्वेद में इस क्षेत्र में कई नदियों की चर्चा भी मिलती है, जैसे सिंध, सिंधु का पुराना नाम, सतुदुरी, सतलज का पुराना नाम, विपाशा, व्यास का पुराना नाम, अस्किनी, चिनाव का पुराना नाम, पुरुषनी या इरावती, रावी का पुराना नाम, वितस्ता, झेलम का पुराना नाम आदि की चर्चा मिलती है। इसमें सबसे महत्वपूर्ण नदी सिंधु नदी है। ऋग्वेद में राजस्थान की दो नदियों की चर्चा भी मिलती है, पहला सरस्वती और दूसरा दृश्यदती। सरस्वती जिसका कि आधुनिक नाम घग्गर है, दृश्यदती जिसको चौदांगनी के नाम से भी जाना जाता है। ऋग्वेद में गंगा नदी की चर्चा एक बार, वहीं यमुना की चर्चा दो बार मिलती है। इसके अलावा कई समुद्र एवं पर्वतों की भी चर्चा मिलती है। इसमें सबसे महत्वपूर्ण पर्वत हेमवत पर्वत है, जिसकी की सब जिसकी की प्रमुख चोटी मुजवंत की चर्चा मिलती है, जो सोम वनस्पति के लिए प्रसिद्ध था। ऋग्वेद बहुत इंपॉर्टेंट, ऋग्वेद के नौवें मंडल में 114 सूक्त सोम देवता को ही समर्पित है। उत्तर वैदिक कालीन भौगोलिक विस्तार। उत्तर वैदिक काल जिसका कि काल है 1000 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व, इसके भौगोलिक विस्तार का अध्ययन करेंगे। उत्तर वैदिक काल में आकर आर्य का भौगोलिक विस्तार उत्तर भारत तक हुआ। उत्तर वैदिक काल में आर्य के भौगोलिक विषय में विस्तार से जानकारी शतपथ ब्राह्मण में मिलती है। इस शतपथ ब्राह्मण में चर्चा मिलती है कि सरस्वती नदी के किनारे विदेह माधव नामक राजा रहते थे और उनके पुरोहित का नाम गौतम राहुगण था। ये दोनों आग और घी के सहारे सरस्वती नदी होते हुए सदा नीरा नदी तक पहुँचे। वही सदा नीरा नदी जिसको वर्तमान समय में गंडक नदी के नाम से जाना जाता है, जो बिहार में स्थित है। किंतु गंडक नदी के आगे ये नहीं बढ़ पाए। कहा जाता है कि गंडक नदी के किनारे मगध जैसे मजबूत राज्य स्थापित था और यहाँ के राजा ने विदेह माधव को पराजित कर दिया और गंडक के आगे आर्य नहीं बढ़ पाए। विदेह माधव पराजित होने के पश्चात मगध के लिए वात्य भूमि अर्थात अपवित्र भूमि का नाम दिया। उत्तर वैदिक काल में आर्यों ने पूरा उत्तर भारत जीत कर अपने अधीन कर लिया और साथ ही उत्तर वैदिक काल के अंत होते होते आर्यों का भौगोलिक विस्तार दक्षिण भारत में भी देखा गया, क्योंकि बौद्ध के प्रसिद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय में सोलह महाजनपद की चर्चा मिलती है। इसमें एक महाजनपद नर्मदा नदी के दक्षिण में स्थित था और इसका नाम अस्मक, जिसकी की राजधानी पूतना थी। दक्षिण भारत में प्रवेश करने वाले आर्य अगस्त मुनि थे, जिन्होंने 700 ईसा पूर्व के आसपास विंध्य पर्वत को पार कर दक्षिण भारत आए और दक्षिण भारत में उन्होंने आर्य संस्कृति की स्थापना की। इसके पश्चात दक्षिण भारत में आर्य संस्कृति को फैलाने का श्रेय राम को जाता है। रामायण में जो राम और रावण के बीच युद्ध दिखाया गया है, वह दो व्यक्तियों के बीच युद्ध न होकर दो सांस्कृतिक के बीच युद्ध था। वहीं इस युद्ध में आर्य के नायक राम थे एवं द्रविड़ संस्कृति के नायक रावण थे। रावण के ऊपर राम का विजय द्रविड़ संस्कृति के ऊपर आर्यों के विजय को दिखलाता है। ऋग्वेद के दसवें मंडल में दस राज युद्ध की चर्चा मिलती है, जो दस राजाओं की लड़ाई थी। यह लड़ाई रावी या पुरुषनी नदी के किनारे हुआ था। इस लड़ाई में मुख्य रूप से ग्यारह राजाओं ने भाग लिया था, जिसमें एक ओर से भरत कबीला, जिसके राजा सुदास, जबकि दूसरी ओर से दस राजाओं का संगठन था, जिसमें पाँच आर्य कबीला और पाँच अनार्य कबीला थे। इस दस कबीले को संगठित करने में सबसे प्रधान कबीला पुरु कबीला के राजा पुरुषुक्त ने प्रमुख भूमिका निभाई। दस राज युद्ध के मूल कारण के विषय में कहा जाता है कि भरत कबीला के प्रधान पुरोहित विश्वामित्र थे। भरत कबीला के प्रधान पुरोहित को उसके पद से हटा दिया गया और उसके स्थान पर वशिष्ठ को अपना प्रधान पुरोहित बनाया गया। फलतः विश्वामित्र इसे अपमान समझकर पुरु कबीला के पास पहुंचे और उन्होंने ही दस कबीलों को आपस में संगठित किया और यही लड़ाई का मूल कारण बना। इस युद्ध में वशिष्ठ भरत कबीला की ओर से और विश्वामित्र दस कबीला की ओर से थे। इस दसराज युद्ध में अंतिम विजय भरत कबीला को मिली। अंततः भरत और पुरु कबीला में समझौता हो गया और दोनों कबीला ने संधि कर एक नए कबीले का निर्माण किया जिसका नाम कुरु पड़ा और इसी से कुरुक्षेत्र हरियाणा बना, जिसकी की राजधानी हस्तिनापुर बनी। आगे चलकर इसी कुरुक्षेत्र के मैदान में कौरव एवं पांडव के बीच महाभारत की लड़ाई हुई, जो कुल मिलाकर 18 दिनों तक चला और अंतिम विजय पांडवों को मिली। महाभारत कुल मिलाकर 18 भागों में विभक्त है। इसमें सबसे महत्वपूर्ण भीष्म पर्व है। भीष्म पर्व में ही गीता के उपदेश मिलते हैं। गीता के उपदेश में कृष्ण ने दो प्रकार की बात कही है। पहला सकर्म, दूसरा निष्कर्म। इसमें कृष्ण ने निष्कर्म करने की बात को कही है। दसराज युद्ध में भरत कबीला का विजय और इसी कारण से आने वाले समय में इस देश का नाम भारत पड़ा। इस प्रकार आज का टॉपिक वैदिक सभ्यता का विस्तार के बारे में हम लोगों ने अध्ययन किया, जिसमें कि वैदिक सभ्यता 1500 से 1000 ईसा पूर्व एवं उत्तर वैदिक सभ्यता 1000 से 600 ईसा पूर्व के भौगोलिक विस्तारों का अध्ययन किया। अगले टॉपिक में हम लोग वैदिक कालीन सभ्यता के धार्मिक जीवन एवं उत्तर वैदिक सभ्यता के धार्मिक जीवन का अध्ययन करेंगे। नमस्कार।